Hello friend, welcome to Vajirao Reddy Institute. Today analysis के आज के अंक में हम 2 मई 2024 के तीन प्रमुख समाचार और उन पर आधारित पा, पाँच प्रश्नों को देखते हैं, जिसमें पहला समाचार या पहला जो न्यूज़ डिस्कस किया जाएगा, ये न्यूज़ क्या है, एक आर्टिकल है, द इंडियन एक्सप्रेस में ये लिखा निकला है कि व्यक्ति जेल में बंद होना हुआ व्यक्ति चुनाव तो लड़ सकता है लेकिन मतदान नहीं कर सकता है। ठीक है, इसमें हम अपने जो सिलेबस का ये रिप्रेजेंटेटिव ऑफ पीपल एक्ट 1951 या जनप्रतिनिधित्व अधिनियम 1951, उसके प्रमुख पहलुओं को समझेंगे और इस मुद्दों को समझेंगे कि कैसे चुनाव लड़ सकता है व्यक्ति लेकिन मतदान नहीं कर सकता है, और ऐसा क्यों है कि चुनाव लड़ने पे तो रोक नहीं है, मतदान करने पे रोक है, और मतदान करने पर क्यों रोक है और चुनाव लड़ने पर क्यों क्या-क्या रोक है, ये सारी चीज़ें हम इसमें समझने की कोशिश करेंगे। दूसरा जो हमारा मुद्दा है वो इकोनॉमी के संदर्भ में है। वैसे तो देखा जाए तो ये एक महीने का डेटा है, ये कोई बहुत महत्वपूर्ण नहीं है, लेकिन जुलाई 2017 से जब से जीएसटी को इम्प्लीमेंट किया गया है तब से लेके अभी यानी सात साल होने वाले हैं, सात साल लगभग हो जाएंगे। सात सालों में जो अप्रैल 2024 में जीएसटी का कलेक्शन है वो रिकॉर्ड है, दो लाख के ऊपर है, पहली बार दो लाख के ऊपर गया है और वो दो लाख दस हज़ार करोड़ रुपया का जो है जीएसटी का कलेक्शन हुआ है। तो ये थोड़ा सा समझेंगे इसके बारे में। और जो हमारा तीसरा न्यूज़ है वो है डीआरडीओ की स्मार्ट प्रणाली है, supersonic missile assistant release of torpedo. ये प्रणाली का डीआरडीओ ने डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप से, उड़ीसा के द्वीप से जो है परीक्षण किया है। तो इसको हम समझने की कोशिश करेंगे कि क्या है, क्यों महत्व, क्या कार्य करता है और क्यों महत्व उसका आगे है। ठीक है, चलिए देखते हैं। जेल में बंद आरोपी व्यक्ति चुनाव तो लड़ सकता है लेकिन मतदान नहीं कर सकता है। देखने से ये लग रहा है ये जेल, ये जेल की सलाखें हैं, उस तरफ रहने वाला व्यक्ति चुनाव तो लड़ सकता है लेकिन मत नहीं दे सकता। हम आप दे सकते हैं लेकिन उसका मत नहीं दे पा रहा है। देखा जाए तो ये एक मुद्दा है, इसको लेकर काफ़ी गहराई से बात हुई है। ये चर्चा में अभी क्यों हो रहा है, क्योंकि एक तो अमृतपाल जो वारिस पंजाब दे का एक प्रमुख है, खालिस्तानी समर्थक, वो चुनाव लड़ने का उसने कहा है कि घोषणा किया है। और दूसरा एक कर्नाटक के एक सांसद हैं, वो, वो उनके ऊपर कुछ केस चल रहा है जिसको लेकर भी ये है कि ऐसे लोग जिन पे गंभीर मुकदमे हैं वो चुनाव क्यों लड़ते हैं। ठीक है, तो आइए पहले समझते हैं इसको गहराई से।
कि चर्चा में क्यों है, तो देखिए पिछले हफ्ते खालिस्तान समर्थक संगठन वारिस पंजाब दे का जो प्रमुख है अमृतपाल सिंह ने, उसने घोषणा की कि 1 जून को होने वाले पंजाब की खडूर साहिब सीट से लोकसभा चुनाव लड़ने की उसने कहा कि वो अपना इरादा की घोषणा की है। और इसी तरह से जैसे अभी बताया कि एक व्यक्ति चुनाव सांसद है कर्नाटक का, उस पर आरोप लगा है कि वो उसके उसको यौन शोषण के कई मतलब 2900 से ज़्यादा क्लिप सामने आए हैं और आरोप लगा है कि इतना बड़ा मामला है, उस व्यक्ति को चुनाव लड़ने से रोका जाना चाहिए। ये एक कंसेंसस बनाया जा रहा है, लेकिन ऐसी बात नहीं है। आप पे कोई भी आरोप लगे हो, आप जेल में बंद हो, आप चुनाव लड़ सकते हैं। हालांकि ये मतदान देने के मामले में नहीं है। जैसे इसी मामले में ये जो व्यक्ति है ये चुनाव लड़ सकता है, उसके चुनाव लड़ने के अधिकार को सवालों के घेरे में नहीं रहेगा जब तक कि वो दोषी न ठहराया जाए। और लेकिन ये मतदान या चुनाव प्रचार नहीं कर सकता है और मतदान नहीं कर सकता है, ठीक है। तो ऐसा मामला है। आइए जरा हम इसको देखें कि वोट देने का अधिकार और निर्वाचित होने का अधिकार वैधानिक अधिकार है। ये हेडिंग है, इसको समझने की कोशिश करते हैं। देखिए, भारत में सुप्रीम कोर्ट ने जो संविधान में संविधान का जो व्याख्या करने का उसका अधिकार है, उसके तहत उसने जो व्याख्या की है उसमें यह माना है कि स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव भारत में बेसिक स्ट्रक्चर का हिस्सा है। किस वाद में? 1975 में इंदिरा गांधी बनाम राजनारायण के बाद में कहा सुप्रीम कोर्ट ने कि जो स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव की जो प्रणाली है ये भारत के बेसिक स्ट्रक्चर का हिस्सा है। बेसिक स्ट्रक्चर क्या है? केशवानंद भारती ने कहा था कि वो व्यवस्था जिसे संविधान संशोधन करके भी नहीं बदल सकती है संसद, संसद की संविधान संशोधन करने की शक्ति को स्वीकार करते हुए भी सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि कुछ ऐसा है संविधान में जिसे बदल देने पर वो संविधान संविधान नहीं रहेगा, उसे वो बेसिक स्ट्रक्चर कहता है, उसका निर्णय में कहा गया। और उसमें समय समय पे कई सारी चीजें कही गई। तो राजनारायण मामले में सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव भारत में क्या है, बेसिक स्ट्रक्चर का भाग है। क्यों? क्योंकि उसके पहले संसदीय लोकतंत्र को माना था। तो जब संसदीय लोकतंत्र है, लोकतंत्र है, उसमें चुनाव है, चुनाव ही नहीं होगा तो लोकतंत्र और संसदीय लोकतंत्र कैसे हो सकता है? तो ये शामिल है, यानी स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव बेसिक स्ट्रक्चर है। लेकिन स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव के में भागीदार होने वाले, यानी चुनाव लड़ने का अधिकार और मत देने का अधिकार, ये दोनों अधिकार बेसिक स्ट्रक्चर का भाग नहीं है। ये मौलिक मौलिक अधिकार भी नहीं है, ये केवल स्टैच्यूटरी राइट या वैधानिक अधिकार है। ये कई राज्यों के पीसीएस में प्रश्न आते रहे हैं। हालांकि कुलदीप नैयर वाद में सर्वोच्च न्यायालय ने कह दिया है कि 2006 में सुप्रीम कोर्ट का जो निर्णय है, देखिए 2006 में कुलदीप नैयर बनाम भारत संघवाद में पांच न्यायाधीशों की संविधान पीठ ने कहा कि मत देने का अधिकार, शुद्ध और सरल एक वैधानिक अधिकार है, यानी सभी को अधिकार नहीं मिला हुआ है। यह किसी एक्ट के तहत जो अधिकार दिया गया है उसके तहत कुछ लोगों को मत है देने का अधिकार है और कुछ लोगों को मत देने के अधिकार से बाहर किया जा सकता है। ठीक है, उस जाहिर सी बात है कोई भी कानून रिजनेबल होना चाहिए, असमानता वो सारी चीजें है, लेकिन है ये एक वैधानिक अधिकार और साथ ही में मतदान ये हो जा गया कि ये मौलिक अधिकार नहीं है और इसे निरस्त भी किया जा सकता। मौलिक अधिकार को रोक लगाया जा सकता है कुछ विशेष परिस्थितियों में, लेकिन अगर मौलिक अधिकार नहीं है तो इसे रोक भी लगाई जा सकती है। इसीलिए मत देने से अगर आप जेल में निरुद्ध हैं, इसे समझिएगा कि जेल में निरुद्ध व्यक्ति भले ही आरोपी ही हो, अभी उसे सजा न दी गई हो, उसे मतदान करने का अधिकार नहीं होता है जब तक कि उसे जमानत न दे दिया जाता है या बरी न कर दिया गया हो। अगर वो जेल के सलाखों के अंदर है, पुलिस कस्टडी में है, तो वह मतदान नहीं देता है। ठीक है, साथ ही में चुने जाने का अधिकार भी यह कहा गया है कि सुनाया कि संसद द्वारा अधिनियमित कानून इन दोनों वैधानिक अधिकारों को अधिनियमित कर सकती है। यानी रोड मत देने का अधिकार किसी कुलदीप नैयर बाद में और चुने जाने का अधिकार, right to elect, right to vote and right to elect, ये दोनों अधिकार जो है वैधानिक हैं संसद के कानूनी के आधार पे, यानी स्टेचुरी राइट हैं, मौलिक अधिकार नहीं है। यानी इन दोनों पर प्रतिबंध लगाया जा सकता है। और जहां तक कि चुनाव लड़ने जो मामला आ रहा है कि अगर कोई आरोपी है तो उसे चुनाव लड़ने से रोक रोक दिया जा सके, यानी जब अगर चुनाव लड़ने का अधिकार मौलिक नहीं है, यानी हर कोई नहीं कह सकता कि हम चुनाव लड़ सकते हैं, यानी कुछ लोगों को चुनाव लड़ने से रोका जा सकता है। वो कौन लोग हैं? चूंकि वैधानिक अधिकार है तो इसकी प्रावधान विधान द्वारा ही किया गया है। वो विधान है जनप्रतिनिधित्व अधिनियम 1951, जिस जो हमारा डायरेक्ट टॉपिक है, आरपी अधिनियम 1961। इसमें एक धारा 8 है, बहुत चर्चा में रहती है। इसमें कहा गया है कि कुछ अपराधों की श्रेणी है कि इन अपराधों की श्रेणी में अगर कोई व्यक्ति दोष सिद्ध ठहरा दिया जाता है, याद रखिएगा आरोपी नहीं, दोष सिद्ध ठहरा दिया जाता है, तो ऐसा व्यक्ति बाद में एक सुप्रीम कोर्ट के निर्णय में भी आ गया था कि ऐसा व्यक्ति दोष सिद्ध ठहराए जाने के से अपनी जो अगर वो सांसद विधायक है तो वो अयोग्य हो जाएगा और सजा के समाप्त होने के बाद भी छह साल तक चुनाव लड़ने के लिए अयोग्य होगा। यानी अगर किसी मामले में कोई पर्टिकुलर व्यक्ति सजा पा जाता है कोर्ट से, दोष सिद्ध हो जाता है, सिर्फ आरोपी नहीं है, दोष सिद्ध हो जाता है, तो वह व्यक्ति जितने समय के लिए सजा पाया है, अगर वो पद पे है, विधायक है, सांसद है, तो वो पद से चला जाएगा उसका, और उस सजा काटने के बाद भी छह साल तक वह चुनाव नहीं लड़ सकता है। ऐसा प्रावधान संसद ने अपने पीपल ऑफ रिप्रेजेंटेटिव एक्ट या जनप्रतिनिधित्व अधिनियम के तहत किया है। ठीक है, इसमें देखा जाए कि इसको लेकर थोड़ा सा जो है मुद्दा इसको लेकर काफी चर्चा में रहा है।
जैसे देखा जाए इसमें दो बड़ी चुनौतियां आई थी इस एक्ट को लेकर। एक 2011 में एक पब्लिक इंटरेस्ट फाउंडेशन ने एक याचिका दायर की थी। उसने कहा था कि जैसे कि अभी मांग हो रही है कि जो अपराधी जिन पर आरोप है, गंभीर आरोप है, ऐसे लोग चुनाव न लड़ें। तो देखिए वही उस समय मांग किया गया था 2011 में पब्लिक इंटरेस्ट फाउंडेशन में कि जिन व्यक्तियों के खिलाफ आपराधिक आरोप तय कर दिए गए हैं, यानी न्यायालय द्वारा आरोप लगा दिए गए, अभी सजा न सुनाया गया हो, और उन्हें उसने अपने आपराधिक इतिहास के बारे में गलत हलफनामा दायर किया है, इन्हें अयोग्य घोषित कर दिया जाना चाहिए, कोर्ट में याचिका दायर की गई थी। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने कहा, क्या कहा कि पांच न्यायाधीशों की पीठ थी और उस सभी ने सर्वसम्मत से कहा कि केवल विधायिका ही जनप्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन यानी संसद ही इसमें बदलाव कर सकती है, कोर्ट नहीं कर सकती है। कोर्ट अपनी सुप्रीम कोर्ट असाधारण परिस्थितियों में कर सकती थी जब कोई नेचुरल जस्टिस या कोई विधान उपलब्ध न हो। विधान है, अगर उसमें कोई चेंज करना है तो, अगर उसमें कुछ जुड़ाना है, चेंज करना है, तो वो किसका काम है? संसद या विधायिका का है। इस आधार पे ये जो दोष सिद्धि लोगों को सजा देने कि उनके अगर वो दोषी ठहराए गए हैं, भले दोष सिद्ध ना हुआ हो, सिर्फ आरोप पत्र दाखिल हो गया हो, या जिन्होंने झूठा हलफनामा लगाया हो, ऐसे व्यक्तियों को चुनाव लड़ने से रोका जाए। एक और इस पे चुनौती आई थी, वो ये आई थी कि 2016 में एक वकील हैं अश्विनी उपाध्याय, उन्होंने याचिका दायर की कि जब दोष सिद्धि व्यक्ति सजा प्लस छह साल के लिए अयोग्य होता है, इन्होंने कहा कि वो बाकी समय के लिए वो पूरी तरह से अस्थायी अयोग्य हो जाए। <coughs> यानी अगर कोई व्यक्ति दोषी ठहराया गया है तो उसे फिर वो लाइफ टाइम के लिए उसको अयोग्य ठहरा दिया जाए। इस मामले को लेकर भी याचिका दायर है, अभी चल ही रही है, ये मामला सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है। और इसी में सुप्रीम कोर्ट ने नवंबर 2013 में सभी राज्यों के जो हाई कोर्ट्स हैं उनके मुख्य न्यायाधीशों को नोटिस दिया है या निर्देश दिया है कि वो जल्दी से जल्दी जो सांसद और विधायक के मामले हैं उन पर शीघ्र और प्रभावी क्या करे, निर्देश करके निपटान करे। और जो मामला आया है अप्रैल 2024 में अदालत को सौंपी गई एक रिपोर्ट के अनुसार अभी भी 4472 ऐसे मामले हैं जो सांसदों और विधायकों को लेकर, जनप्रतिनिधियों को लेकर एमपी एमएलए कोर्ट में लंबित हैं। तो जब तक ये लंबित हैं तब तक ये दोष सिद्ध नहीं माना जाएगा और ऐसे में ये चुनाव लड़ सकते हैं। अब आप इसको कह सकते हैं कि सर ये गंभीर और घृणित अपराध में दोषी व्यक्ति भी चुनाव लड़ सकता है। भाई देखिए, ऐसा है कि आप जरा इसे सोच के देखिए, अगर ये व्यवस्था न करें कि सिर्फ आरोप लगने मात्र से अगर किसी भी व्यक्ति को चुनाव लड़ने दिया जाए, न दिया जाए, यानी उस पर चुनाव, यानी जैसे ही वो जेल जाए उस पर जैसे मत देने का अधिकार नहीं है वैसे उसे चुनाव लड़ने का भी अधिकार न दिया जाए, तो आप देखिएगा, एक हाइपोथेसिस देखिए कि कहीं किसी राज्य का मुख्यमंत्री है, वो चुनाव का प्रत्याशी हो रहा है या कोई एक लग रहा है कि उसको मुख्यमंत्री का कोई प्रत्याशी दूसरा पार्टी आ रहा है, उसको क्या करेगा, चुनाव के पहले उसको किसी गंभीर मुद्दों में बहुत सारे ऐसे लोग केस लगाने आ जाते हैं और ये कहना कि आप गलत सूचनाएं प्राथमिकी गंभीर अपराधों में दर्ज नहीं होती है, ऐसी भी बात नहीं है। उसे क्या कर दे, पुलिस गिरफ्तार कर ले, अब वो चुनाव नहीं लड़ सकता है। यानी अगर प्रमुख प्रतिद्वंदी, हालांकि आज क्या है कि अगर आप अपने प्रति, प्रमुख प्रतिद्वंदी को गिरफ्तार भी कर लेते हो तब भी वो चुनाव तो लड़ सकता है आपके खिलाफ, हाँ मतदान नहीं कर सकता है, अरे मतलब वोट देने अपना व्यक्तिगत नहीं आ सकता है, प्रचार नहीं कर सकता है, लेकिन चुनाव तो लड़ सकता है। लेकिन अगर चुनाव लड़ने पर भी ये व्यवस्था कर दी जाए तो फिर तो विपक्षी दल जेल में ही रहेंगे <laughs> और फिर ये चीजें संभव नहीं होगी। इसलिए इसमें जो मेन मामला है कि ठीक है, जब तक दोष सिद्ध न हो जाए तब तक उनकर क्या किया जाए, जब दोष सिद्ध हो जाए तो वो फिर ठीक है, वो अपराधी हो गए हैं। ऐसे में दोष सिद्ध तक जो है आप ये सलाह दे सकते हैं कि इसको जल्दी से किया जाए, ठीक है। आइए देखते हैं चुनाव सदस्यता से अयोग्यता के मामले में कुछ अपवाद भी हैं। जैसे चुनाव आयोग को इसी जनप्रतिनिधित्व अधिनियम में कहा गया है कि वो धारा 11 के तहत अयोग्यता की अवधि को बढ़ा भी सकती है और कम भी कर सकती है, कम भी कर सकती है और हटा भी सकती है, बढ़ा नहीं सकती, कम कर सकती है और हटा सकती है। और एक अन्य स्थिति है कि जैसे कोई अभी जो मामला आ रहा है कि कोई व्यक्ति किसी अदालत से दोष सिद्ध ठहराया गया हो तो उस सदस्यता उसकी चली जाती है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने बाद में ये व्यवस्था किया कि वो व्यक्ति अगर ऊपरी न्यायालय में उसने अपील कर रखी है और ऊपरी न्यायालय ने उसके दोष सिद्धि को पर स्टे लगा दिया है, रोक लगा दी हो, अंतरिम रोक, तब वह व्यक्ति पुनः अपने पद पे बहाल हो सकता है और चुनाव लड़ सकता है। ये भी उसी तरह के है कि जब तक कि आप, आपके लीगल सिस्टम में उपलब्ध सारे विकल्प आपने तलाश नहीं लिया है तब तक आपको दोषी नहीं ठहराया जा सकता। जब आप दोषी नहीं हैं तो आप फिर चुनाव लड़ सकते हैं। इसको लेकर सुप्रीम कोर्ट की यही बात है, ठीक है। जेल से बंद व्यक्ति वोट देने का अधिकार का रोक है। जैसे एक मामला फिर आया कि बहुत सारे ऐसे कैदी हैं, जैसे एक पीपल ऑफ रिप्रेजेंटेटिव एक्ट की धारा बासठ है, इसमें यह कहता है कि कोई भी व्यक्ति किसी भी चुनाव में मतदान नहीं करेगा यदि वह जेल में बंद हो, चाहे वो कारावास सजा के तहत हो या परिवहन या अन्यथा पुलिस की हिरासत में हो, तो वह मतदान नहीं कर सकता है। इसको लेकर एक याचिका दायर की गई। याचिका में यह कहा गया कि इसमें जैसे इसी में यह प्रावधान है कि जो प्रिवेंटिव डिटेनेशन है, यानी कोई अपराध करना हो उसके पहले जो प्रशासनिक गिरफ्तारी होती है, बाकी जेल आदि जो है वो तो जुडिशियल कस्टडी होती है, इसमें पुलिस कस्टडी जो निवारक गिरफ्तारी है, यानी अपराध नहीं किया है, अपराध कर सकता है उसको रोकने के लिए जो किया जाता है, उसके मामले को छोड़कर कोई व्यक्ति मत नहीं दे सकता है। हाँ, अगर उसे जमानत मिल गई हो या दोष वो निर्दोष सिद्ध हो गया हो, तब वो मतदान कर सकता है। तो एक तरह से देखा जाए तो इसमें असमानता है कि लोगों ने कहा कि अगर कोई व्यक्ति जमानत के लिए जिसके पास पैसा ना हो वो क्या करेगा, वो तो मतदान नहीं दे सकता है। इसको लेकर याचिका दायर की गई थी और ये याचिका अनुकूल चंद प्रधान बनाम भारत संघ में मामला उन्नीस सौ सत्तानवे में आया था और उसमें ये याचिका खारिज कर दी गई थी। याचिका खारिज करने के लिए जो प्रावधान किए गए थे वो ये था कि वोट देने का अधिकार एक वैधानिक अधिकार है, यानी स्टेचुरी राइट है और वैधानिक सीमाओं के अधीन ही रह सकता है। तो वैधानिक सीमाएं अगर जनप्रतिनिधित्व अधिनियम लगाया है कि वोट नहीं दिया जा सकता है तो कोई गलत नहीं है। दूसरा, अदालत ने कहा कि संसाधनों की कमी एक बड़ी चीज है, क्योंकि अगर वोट देने को तो फिर वो पूरा सुरक्षा व्यवस्था लाओ लश्कर ले जाना है और वो फिर दिक्कत हो सकती है। तीसरा है, आज व्यक्ति अपने आचरण के कारण में जेल में बंद है, ऐसे में वह आम लोगों की तरह आवागमन, भाषण और अभिव्यक्ति की समान स्वतंत्रता का दावा नहीं कर सकता है। चौथा है, वोट देने के अधिकार पर प्रतिबंध उचित है क्योंकि इसके द्वारा चुनाव में आपराधिक प्रवृत्ति के लोगों को जुड़ने से रोका जा सकता है जितना संभव है उतना। ठीक है, तो ये मामला रहा है, इसको आप लोग देख लीजिएगा। अगला देखते हैं इसको। अप्रैल महीना भारत की अप्रत्यक्ष कर प्रणाली यानी इनडायरेक्ट टैक्स के इतिहास में एक बड़ा मील का पत्थर है, क्योंकि इस महीने पूरे भारत में जीएसटी का जो कुल संग्रह हुआ है वो दो लाख दस हजार करोड़ से ज्यादा हुआ है और ये जुलाई 2017 से लाई हुई जीएसटी का अब तक का सर्वाधिक है। तो आइए चलिए देखते हैं इससे क्या-क्या हम समझने की कोशिश करेंगे। तो देखिए, केंद्रीय वित्त मंत्रालय द्वारा 1 मई 2021 को जो आंकड़े 1 मई 2024 को जो आंकड़े जारी किए हैं उसमें बताया गया है कि अप्रैल 2024 में सकल वस्तु एवं सेवा कर गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स संग्रह दो लाख दस हजार करोड़ रुपए के रिकॉर्ड उच्च स्तर पर पहुंच गया है। और यह ईयर ऑन ईयर यानी पिछले वर्ष की अपेक्षा 2023 अप्रैल की अपेक्षा इसमें दो बारह दशमलव चार प्रतिशत की उल्लेखनीय वृद्धि देखी गई है। और इसमें जो घरेलू स्तर पर लेन देन है यानी घरेलू स्तर पे जो व्यापार हुआ है उसमें उत्पादन उसमें उसके कारण तेरह दशमलव चार और आयात में जो है आठ दशमलव तीन प्रतिशत, यानी आयात के कारण जो जीएसटी बढ़ा है वो तो चलो आठ दशमलव तीन है, लेकिन जो घरेलू लेन देन है यानी डोमेस्टिक स्तर पे जो प्रोडक्शन है उसके कारण तेरह दशमलव चार प्रतिशत बढ़ा है। यानी ये दर्शाता है कि घरेलू स्तर पर ये वृद्धि दिखाई दे रही है। कुछ और क्या बताया जा रहा है भारत में जीएसटी प्रणाली की सफलता के बारे में देखें तो सात साल पहले जुलाई 2017 में ये लागू हुआ था अप्रत्यक्ष कर सुधार, और ये जीएसटी संग्रह का उच्चतम स्तर है। पहली बार कुल संग्रह 2 लाख करोड़ रुपए के पार गया है और पिछला उच्चतम स्तर अप्रैल 2023 में एक लाख सत्तासी हजार करोड़ रुपए था। देखिए ये आंकड़े कुछ दिए हैं, पीआईबी पर ही रहे हैं ये आंकड़े। तो इसमें देखिए ये ब्लू वाला जो है पिछले साल के आंकड़े हैं, अप्रैल से लेके मार्च तक का एक वित्तीय वर्ष का, और पीला वाला है चौबीस पच्चीस का है। तो इसके पहले अप्रैल में ही एक लाख सत्तासी हजार करोड़, अप्रैल 2023 में एक लाख सत्तासी हजार करोड़ का ग्रोथ हुआ था। अब अप्रैल 2024 में दो लाख दस हजार दो सौ सड़सठ करोड़ का ग्रोथ हुआ है। और ओवरऑल देखें तो ये आंकड़ा अट्ठारह लाख एक हजार करोड़ है, यानी पिछला साल देखें, इसमें अप्रैल वाला नहीं रहेगा, पिछला साल देखें तो पूरे वित्तीय वर्ष 2023-24 के लिए शुद्ध जीएसटी राजस्व 13.4% की वृद्धि के साथ अठारह दशमलव एक प्रतिशत, अठारह दशमलव एक लाख करोड़ रुपए है। यानी ये बता रहा है कि जीएसटी का राजस्व बढ़ रहा है। जरा सा हम स्टेट वाइज देख लेते हैं, फिर देखेंगे कि ये राजस्व में वृद्धि किस कारणों से है। स्टेट वाइज देखें तो टोटल 38 राज्य और केंद्र शासित प्रदेश हैं। इसमें से उन्नीस, अड़तीस राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों में से 19 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों ने जीएसटी संग्रह के जो राष्ट्रीय औसत है 12.4% उससे ज्यादा वृद्धि दिखाई है, मतलब उससे अधिक वृद्धि 19 राज्य हैं। इसमें से 9 राज्य हैं, यानी पूर्वी राज्य हैं, 4 5, एक सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, नागालैंड और कुछ केंद्र शासित प्रदेश जैसे जम्मू कश्मीर, लक्षद्वीप, अंडमान। ये 8 राज्य ऐसे हैं जिन्होंने उससे नीचे दिखाई, 19 ने ऊपर दिखाई, 8 ने नीचे दिखाई, 11 लगभग जैसा था उसी के आसपास रहे हैं। कुछ राज्यों में कुल संग्रहण के आधार पर, यानी जीएसटी का कुल संग्रहण किस राज्य में ज्यादा हुआ उसके आधार पर अगर देखा जाए तो सर्वाधिक जीएसटी का जीएसटी संग्रहण महाराष्ट्र में होता रहा है, वहां पे हुआ है 37,671 करोड़, तो वो वहां पे हुआ है। इसके बाद कर्नाटक रहा है, इसी तरह से होता है, कर्नाटक में रहा है। तीसरे स्थान पे गुजरात रहा है। एक अभी दिखा है कि इसके पहले उत्तर प्रदेश तमिलनाडु रहता था, अब तमिलनाडु को जीएसटी कलेक्शन पे पछाड़ के उत्तर प्रदेश आगे आ रहा है। उसके पीछे वजह देखेंगे, अभी ग्रोथ वाला अगर देखेंगे इसमें जाके, उतना हमें जरूरत नहीं है कि जीएसटी का जो कलेक्शन है वो उसमें वृद्धि तमिलनाडु में कम हुई है, उत्तर प्रदेश में ज्यादा 19% हुई है। एवरेज 12.4 है, लेकिन ये उत्तर प्रदेश में 19% की वृद्धि हुई है। तमिलनाडु पांचवें स्थान पे है और हरियाणा छठे स्थान पे है। ये कुछ प्रमुख 5-6 राज्य हैं जिनके बारे में ये कि कुल जीएसटी संग्रहण के आधार पे। अगर हम वृद्धि के आधार पे देखें तो मिजोरम में सबसे अधिक बावन प्रतिशत की जीएसटी की वृद्धि दर्ज की गई है। इसके बाद असम में है, दिल्ली, बिहार और गोवा में तेईस प्रतिशत की वृद्धि है, हरियाणा में इक्कीस प्रतिशत की वृद्धि दर्ज की गई है, त्रिपुरा में बीस, उत्तर प्रदेश के लिए उन्नीस प्रतिशत और उड़ीसा के सत्रह प्रतिशत। यानी ये कुछ प्रमुख राज्य हैं जहां पे जीएसटी ग्रोथ रेट जो एवरेज है उससे बेहतर रही है। हालांकि गुजरात, महाराष्ट्र और पश्चिम बंगाल में भी राजस्व से औसत से ज्यादा रही है। टोटल उन्नीस राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों में ये स्थिति देखी गई है। अप्रैल माह में जीएसटी संग्रहण में वृद्धि के कारण क्या है? देखिए, जो इसके टैक्स विचारक हैं वो बता रहे हैं कि केंद्रीय और राजस्व अधिकारियों द्वारा आर्थिक गतिविधि और ऑडिट के द्वारा भी किया गया है। साथ ही में ये जो अभी तक का सबसे अधिक संग्रह है यह मजबूत घरेलू अर्थव्यवस्था को भी दर्शाता है। यानी अर्थव्यवस्था में उत्पादन बढ़ा है। क्यों क्यों बढ़ा है? क्योंकि देखिए आयात से जो वृद्धि हुई है, आयात से जो आयात के मामले में जो जीएसटी आता है उससे आठ दशमलव तीन प्रतिशत उसमें वृद्धि दिखा रही है, लेकिन जो घरेलू लेन देन है उसमें तेरह दशमलव चार प्रतिशत की वृद्धि दिखा रही है, जिसके कारण ओवरऑल जीएसटी हमारा बारह दशमलव चार प्रतिशत है। ये बता रहा है कि घरेलू स्तर पर भी ये काम धंधे ठीक ठाक चले हैं। दूसरा, यहाँ पे और जो वृद्धि की दिखा रही वो बता रहे हैं कि व्यवसायों द्वारा जीएसटी अनुपालन में सुधार हो रहा है। यानी कि जीएसटी को लाने का जो उद्देश्य था कि भारत में जो इकोनॉमी है उसको फॉर्म फॉर्मल इकोनॉमी की तरफ ले चलें, उस दिशा में कहीं ना कहीं पहल शुरू हुई है और उसमें जो केंद्र स्तर या राज्य स्तर के जो जीएसटी प्रशासन है उसके द्वारा अनुपालन कराने के लिए जो सख्ती दिखाई गई है, जो प्रयास किया गया है, वो सारी चीजें इसमें दिखाई देती है। और ये प्रयास अक्रॉस द स्टेट दिखाई देती है। जो प्रमुख जीएसपी जीएसटी उत्पादक और उपभोक्ता राज्य हैं उनमें ये एक जैसी, लगभग एक जैसी व्यापक वृद्धि दिखाई देती है। ये बता रहा है कि धीरे धीरे हमारी इकोनॉमी में जो जीएसटी कलेक्शन यानी जो उत्पादक वर्ग है या सर्विस सर्विस प्रोवाइडर हैं वो सब धीरे धीरे फॉर्मल इकोनॉमी की तरफ बढ़ रहे हैं। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं डीआरडीओ की स्मार्ट प्रणाली। ये एक DRDO SMR supersonic missile assistant release of torpedo, ये एक प्रणाली है, इसके जरिए टारपीडो को काफी दूर तक असिस्ट करके भेजा जा सकता है। तो आइए जरा हम इसको देखते हैं कि चर्चा में क्यों है। तो भारत का रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन डीआरडीओ ने एक मई को नौसेना की पनडुब्बी रोधी युद्ध क्षमता एंटी एंटी सबमरीन वारफेयर को बढ़ाने के उद्देश्य से अगली पीढ़ी के टारपीडो रिलीज सिस्टम स्मार्ट प्रणाली का परीक्षण किया है। यह प्रणाली तटों से भी छोड़ा जा सकता है, युद्धपोतों दोनों से ही लॉन्च किया जा सकता है। और इसे उड़ीसा के एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप, जिसे पहले व्हीलर आइलैंड कहा जाता, उसी का है कि एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप से एक ग्राउंड मोबाइल लॉन्चर सिस्टम से सफलतापूर्वक लॉन्च किया गया। अब जरा सा हम इसके बारे में देख लें कि supersonic missile assisted release of torpedo system क्या होता है।
तो ये डीआरडीओ द्वारा डिजाइन और विकसित किया जा रहा है। टारपीडो जो होता है ना, वो आप उसको देखिए तो वो पानी में जो लॉन्च किया जाने वाला हथियार है, या मिसाइल कह सकते हो या कोई भी अस्त्र कर सकते हो, वो उसको टारपीडो कहते हैं, जो पानी में लॉन्च किया जाता है। और जो हल्के टारपीडो होते हैं उनको उन, उनको लॉन्च करने के लिए मिसाइल आधारित तंत्र है जो सैकड़ों किलोमीटर दूर पनडुब्बियों को लक्षित कर सकता है, जबकि हल्के टारपीडो की पारंपरिक सीमा कुछ किलोमीटर्स होती है और इस सिस्टम का प्रयोग करके उनको सैकड़ों यहाँ तक कि हजार किलोमीटर दूर तक भी पानी में लॉन्च करके सबमरीन को जो है लक्ष्य किया जा सकता है। 2002 के 10 के मध्य में जो है मिड इन 2010 डीआरडीओ ने मिसाइलों की सहायता से टारपीडो लॉन्च करने की क्षमता बढ़ाने के लिए एक परियोजना पर काम करना शुरू किया था कि कैसे मिसाइल की जो सिस्टम है उसके जरिए हम अपनी टारपीडो यानी पानी के अंदर उनको काफी दूर तक पहुंचाया जा सके, क्योंकि उसके लिए आपको पानी के अंदर आप बहुत सारी ऐसे सबमरीन्स हैं जो पानी के अंदर ही रहती हैं, बहुत दूरी से रहती हैं और उसमें कई सारे न्यूक्लियर सबमरीन हैं, सबके पास नहीं है, फिर भी एक खतरा तो बढ़ ही रहा है। न्यूक्लियर सबमरीन बहुत दूर से परमाणु मिसाइलों से उसमें उनके युक्त होती हैं, उनको भी निशाना बनाने के लिए आप उनके पास जाके नहीं बना सकते हैं। आपके पास ऐसा अस्त्र, ऐसी प्रणाली होनी चाहिए जो दूर से उन, उन सबमरीन को अटैक कर सके। उसको लेकर हमें ऐसी, चूंकि हमारी टारपीडो पानी के अंदर उतने दूर तक नहीं जा सकती, तो हमें एक ऐसी प्रणाली चाहिए थी जो कि इन टारपीडो को उतनी दूर तक ले जा सके उन सबमरीन्स को मारने के लिए। इसलिए पहले देखा था ना कि मिसाइल नौसेना के एंटी सबमरीन क्षमता में बढ़ाने के लिए, ठीक है। और ये स्मार्ट प्रणाली में टारपीडो को सुपरसोनिक मिसाइल प्रणाली के ऐसे संशोधन के साथ लॉन्च किया जाता है जो टारपीडो को अपनी तुलना से कहीं अधिक लंबी दूरी तक ले जाने ले जाएगा। जैसे कुछ किलोमीटर की रेंज वाली टारपीडो को इस मिसाइल प्रणाली द्वारा हजार किलोमीटर दूरी तक छोड़ा जा सकता है, जिसमें हमारी पनडुब्बी भी सुरक्षित रहेगी और दूर से ही वो अपने निशाने को ले सकती है। इसके अगर ये नहीं रहता तो उसको अपने टारपीडो से हमला करने के लिए उसके पास जाना पड़ता और उसमें से हमारे चूंकि ज्यादातर पनडुब्बियां क्या हैं, अब जो आगे भविष्य में खतरा आ रहा है वो मिसाइल प्रौद्योगिकी से लैस रहेंगी। ऐसे में हमें ऐसा हथियार चाहिए जो दूर से ही उसका निशाना बना सके। और ये देखिए, इसी के महत्व को अगर हम देखें तो स्मार्ट प्रणाली पनडुब्बी रोधी युद्ध में गेम चेंजिंग प्रौद्योगिकी है, क्योंकि हिंद महासागर क्षेत्र में चीन के बढ़ते प्रभाव के मध्य पानी भारत की पनडुब्बी रोधी युद्ध क्षमता महत्वपूर्ण है। अभी कल ही पढ़ाए थे कि कैसे जो है चीन पाकिस्तान को लिए जो है हैंगर श्रेणी को उसकी पनडुब्बियां बना रहा है, और भी बहुत सारे देश है। आज हमारा मित्र है, कल वो हमारे शत्रु हो सकते हैं। इसको लेकर हमें तैयारी करनी है। हमें तैयारी करना और भी क्यों महत्वपूर्ण है, क्योंकि अगर देखा जाए तो भारत पहले इस्तेमाल न करने की नीति के साथ चलता है। यानी हम जो न्यूक्लियर हमारा डिटरेंस है वो नो फर्स्ट यूज, यानी जो हम हम पहले न्यू, न्यूक्लियर अस्त्रों का इस्तेमाल नहीं करेंगे, हम पे अगर कोई होगा तो हम करेंगे। इसके लिए जरूरी है कि आपके पास ऐसी सेकंड स्ट्राइक रहे कि अगर आप पे कोई हमला हो भी जाए तो आप बचे रहें और इतना विध्वंसक हमला करें कि सामने वाले को डर लग जाए कि हाँ भाई भारत बचा रहेगा। यानी उसके लिए जरूरी है कि आपके पास न्यूक्लियर कैपेबल न्यूक्लियर मिसाइल युक्त जो है, न्यूक्लियर कैपेबल यानी न्यूक्लियर से संचालित न्यूक्लियर मिसाइल युक्त पनडुब्बियां हों, और भी बहुत सारी चीजें हैं, लेकिन ये भी हो जो सागर में कहीं पड़ी हो सालों तक, वो उनको बाहर आने की जरूरत नहीं, क्योंकि वो न्यूक्लियर पावर से चलती है। भारत के पास एक अरिहंत है रूस की अकुला क्लास की, हम दूसरे पर भी काम कर रहे हैं, लेकिन हम क्यों बताएं, हमें हमें भी नहीं पता होना चाहिए। इवन that अकुला श्रेणी के जो अरिहंत के जो क्रू मेंबर हैं वह भी बहुत सारे लोगों को कभी मीडिया में नहीं आते हैं, ठीक है। एक बार अकुला श्रेणी अरिहंत के बारे में दिखाया जा रहा था, एक प्रोग्राम था, वहां पे उनको उनका पीछे से फोटो लिया गया था। तो ठीक है, ये सही है, आ, कह सकते हो कि इंटेलिजेंस को और इसके खुफिया चीजों को ध्यान में रखते हुए। तो ऐसे आ, हमारे पास अगर पनडुब्बियां हैं तो हमें ऐसे पनडुब्बियों के लिए ऐसे टारपीडो सिस्टम भी चाहिए जो दूर तक हजार डेढ़ हजार किलोमीटर दूर, उसको ले देखिए जो हमारा डीआरडीओ का के फैमिली या सागरिका जिसे कहते हैं, ये मिसाइल है, ये सब लॉन्चिंग ये हजार बारह सौ पंद्रह सौ किलोमीटर तक इसको बढ़ा सकते हैं। और इसके तहत हम अपने टारपीडो को एंटी शिप कहीं भी है हम उसको कर सकते हैं। और जिस तरह से सबमरीन का खतरा, अटैकिंग सबमरीन आ रही है, पहले सबमरीन को माना जाता था कि ये ऑफेंसिव नहीं, ये डिफेंसिव है, लेकिन अब जिस तरह से अटैकिंग सबमरीन्स का बोलबाला चल रहा है, जिस तरह से चीन अपने सबमरीन को बढ़ा रहा है, उस दृष्टि से हमें इस तरह की प्रणाली की बहुत जरूरत थी। ठीक है, आइए जरा देखते हैं इन पे आधारित प्रश्नों को। तो भारत के संविधान के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव संविधान की बुनियादी संरचना का एक हिस्सा है। भारत में मत देने का अधिकार और चुने जाने का अधिकार एक वैधानिक अधिकार है। ये दो स्टेटमेंट है, इनके आधार पर आपको ये चार विकल्प चुनने हैं। दूसरा है, जनप्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन का कौन सा प्रावधान अपराधों के दोष सिद्ध के आधार पर चुनाव लड़ने से रोकने का प्रावधान करता है? धारा बासठ, धारा आठ, धारा बत्तीस, धारा ग्यारह। ये धाराएं इसलिए पढ़ा रहे हैं क्योंकि हम ये जनप्रतिनिधित्व अधिनियम हमारे सिलेबस में है, इसलिए इसको आप देख लीजिएगा।
सुप्रीम कोर्ट ने अपने एक फैसले में निम्नलिखित किस किन आधार आधारों पर कैदियों को मत देने पर रोकने के लिए नियम को सही ठहराया है? वोट देने का अधिकार एक वैधानिक अधिकार है और वैधानिक सीमाओं के अधीन हो सकता है। यह आपराधिक पृष्ठभूमि वाले व्यक्तियों को चुनाव के प्रति से दूर रखने से जुड़ा है। अपने आचरण के कारण जेल में बंद व्यक्ति आवागमन, भाषण और अभिव्यक्ति की समान स्वतंत्रता का दावा नहीं कर सकता है। इसके आधार पर कूट है केवल तीन, केवल एक और दो, एक और केवल दो और तीन, एक दो और तीन। ठीक है, तो आप इसको देखिएगा। चौथा है, अप्रैल 2024 में जीएसटी संग्रह दो लाख दस हजार करोड़ रुपए के रिकॉर्ड उच्च स्तर पर पहुंच गया है। भारत में जीएसटी प्रणाली को कब से लागू किया गया? जुलाई 2017, अक्टूबर 2016, अगस्त 2016, जुलाई 2014। ठीक है, अगला है, हाल में चर्चा में रहे डीआरडीओ की स्मार्ट प्रणाली के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यह नौसेना की पनडुब्बी रोधी युद्ध क्षमताओं को आगे बढ़ाने के उद्देश्य से विकसित किया जा रहा है। यह तंत्र हल्के टारपीडो की पारंपरिक सीमा से कहीं अधिक सैकड़ों किलोमीटर दूर पनडुब्बियों को लक्षित करने में सक्षम बना रहा है। तो ये दो स्टेटमेंट है, इनके आधार पे आपको देखना है केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों है या दोनों नहीं है। ठीक है, चलिए आज के लिए इतना ही। बाकी आप लोग इसको पढ़िएगा, इसका नोट्स बनाइए, प्रश्नों के जवाब दीजिए, कमेंट्स करिए। वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक करिए, शेयर करिए और बाकी अपनी तैयारी रखिए। जो लोग प्री दे रहे हैं वो अपने थोड़ा सा फैक्चुअल चीज़ों को ज़्यादा देखिएगा। ठीक है, चलिए आज के लिए इतना ही, बाकी मिलते हैं कल। नमस्कार।